Hello children, welcome to CBSE online audio video lessons. Myself Suman Gupta, your Hindi teacher from Seth Vidya Mandir English High School, CBSE Vasai. बच्चों, पिछले भाग में हमने देखा कि राजा राज्य की दीवार गिर जाने के कारण एक एक करके बुलाते हैं उन लोगों को जो इसके लिए जिम्मेदार जिम्मेदार हैं और सब वो गलती दूसरे पर डालते हैं कि हमारी इसमें कोई गलती नहीं, ये तो गलती दूसरे की है। उसी क्रम में जब मंत्री को फांसी पर चढ़ाया जाता है तो उसकी गर्दन बहुत दुबली पतली होती है तो फांसी का फंदा उसको नहीं आता है। तो बाद में राजा कहते हैं, जिसकी मोटी गर्दन हो उसको पकड़ कर लाओ। तो उनको चेला दिखाई देता है उनके पहरेदार को और वो उसको लेकर राजा के पास पहुँचते हैं। आगे बढ़ते हैं बच्चों। यह मोटी है गर्दन, इसे तुम बढ़ाओ, कहा राजा ने इसको फांसी चढ़ाओ। कहा चेले ने कुछ खता तो बताओ, कहा राजा ने चुप ना बकबक मचाओ। तो मोटी गर्दन होने के कारण उनके पहरेदार चेले को लेकर आ जाते हैं। तो राजा कहते हैं इसको फांसी पर चढ़ाओ। चेला कहता है पहले कुछ गलती तो बताओ। राजा डांटते हुए कहते हैं चुप रहो, बहुत मत बोलो, बकबक मत मचाओ। मगर था ना बुद्धू, था चालाक चेला, मचाया बड़ा ही वहीं पर झमेला। कहा पहले गुरुजी के दर्शन कराओ, मुझे बाद में चाहे फांसी चढ़ाओ। लेकिन चेला चालाक था, बुद्धू नहीं था। उसने वहाँ बहुत शोर मचाया और कहा ठीक है, मैं मानता हूँ मुझे फांसी पर चढ़ा दो, लेकिन उससे पहले मुझे मेरे गुरुजी के दर्शन जरूर कराओ। गुरुजी बुलाए गए झट वहाँ पर कि रोता था चेला खड़ा था जहाँ पर। गुरुजी ने चेले को आकर बुलाया, तुरंत कान में मंत्र कुछ गुनगुनाया। गुरुजी बुलाए गए, चेला वहाँ पर रो रहा था। गुरुजी ने चेले के कान में कुछ बोला, कुछ मंत्र गुनगुनाया। झगड़ने लगे फिर गुरु और चेला, मचा उनमें धक्का बड़ा रेल पेला। गुरु ने कहा फांसी पर मैं चढ़ूंगा, कहा चेले ने फांसी पर मैं मरूंगा। वहाँ पर दोनों गुरु और चेला आपस में झगड़ा करने लगे और कहने लगे कि मैं पहले फांसी पर चढ़ूंगा। चेला कहने लगा नहीं, मैं पहले मरूंगा, मैं पहले फांसी पर चढ़ जाऊंगा। हटाए न हटते अड़े ऐसे दोनों, छुटाए न छुटते लड़े ऐसे दोनों, बढ़े राजा फौरन कहा क्या बात है, बात क्या है। गुरु ने बताया करामात क्या है। तो दोनों जो है ऐसे लड़ रहे थे फांसी पर चढ़ने के लिए कि राजा देखकर दंग रह गए और छुड़ाने की जब कोशिश करते दोनों को तो दोनों अलग नहीं होते, लड़ते रहते कि नहीं मैं फांसी पर चढ़ूंगा। गुरु कहते नहीं मैं फांसी पर चढ़ूंगा। तो राजा कहते हैं क्या बात है। तब गुरु बताते हैं कि बात क्या है। करामात मतलब कोई असाधारण या विशेष बात है इसके पीछे।
चढ़ेगा जो फांसी मुहूर्त है ऐसी, न ऐसी मुहूर्त बनी बढ़िया जैसी, वह राजा नहीं चक्रवर्ती बनेगा, यह संसार का छत्र उस पर तनेगा। तब गुरु ने बताया राजा को, ये जो समय है बहुत ही शुभ है, मुहूर्त मतलब शुभ समय, और इस समय जो भी फांसी पर चढ़ेगा वो राजा ही नहीं चक्रवर्ती बनेगा। चक्रवर्ती मतलब पूरी धरती पर जिसका राज चलेगा और संसार पर वो राज करेगा। कहा राजा ने बात सच गर यही, गुरु का कथन झूठ होता नहीं है। कहा राजा ने फांसी पर मैं चढ़ूंगा, इसी दम फांसी पर मैं ही टंगूंगा। राजा जो ना समझता उसे ये बात समझ में नहीं आई कि फांसी पर चढ़ने के बाद मृत्यु हो जाती है, लेकिन उसने सोचा गुरु की बात झूठ नहीं होती, अगर गुरु कह रहे हैं कि इस समय जो फांसी पर चढ़ेगा वो चक्रवर्ती बनेगा, तो राजा कहते हैं कि मैं ही इसी क्षण फांसी पर चढ़ूंगा। चढ़ा फांसी राजा, बजा खूब बाजा, प्रजा खुश हुई जब मरा मूर्ख राजा। बजा खूब घर घर बधाई का बाजा, थी अंधेर नगरी था अनबूझ राजा। और राजा की मृत्यु हो गई, जिससे प्रजा बहुत खुश हुई, क्योंकि उनको मूर्ख राजा से जो अनबूझ था उससे मुक्ति मिली। बच्चों, इस कविता से हमें यह सीख मिलती है कि हमें मूर्ख व्यक्तियों के बीच में नहीं रहना चाहिए। जिस तरह से चेला जो ये नहीं समझ पाया और वहाँ रुक गया अंधेर नगरी में, जिसके कारण उस पर विपत्ति आई, मुसीबत आई, और गुरु जो समझदार थे वो अंधेर नगरी में नहीं रुके, वो चले गए। बच्चों, पाठ ये यहीं समाप्त होता है। पाठ को पढ़ेंगे, इसको दोहराएंगे, इसका अभ्यास करेंगे। धन्यवाद।